यूपी के बाहुबली पूर्व विधायक माफिया मुख्तार अंसारी को 19 साल पुराने मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने 7 साल की सजा सुना दी है। मुख्तार के आपराधिक करियर में यह पहली बार है जब उसे किसी मामले में सजा सुनाई गई। नहीं तो कृष्णानंद राय हत्याकांड हो या विश्व हिंदू परिषद से जुड़े कारोबारी नंद किशोर रोंगटा के अपहरण के बाद हत्या का मामला, मुख्तार अंसारी हर बार कानून की पेचीदगियों का फायदा उठाकर सभी मामलों में बरी होकर निकल गया। जिस मामले में बुधवार को मुख्तार को सजा हुई है, उसमें भी ट्रायल कोर्ट ने उसे बरी कर दिया था, लेकिन सरकार ने निचली अदालत के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में पैरवी की और मुख्तार को सजा दिलाई। 50 से ज्यादा गंभीर अपराधों में नामजद मुख्तार ने कभी नहीं सोचा होगा कि 23 अप्रैल 2003 की सुबह लखनऊ जिला कारागार के जेलर SK Awasthi को दी गई जान से मारने की धमकी उसे 19 साल बाद जाकर भारी पड़ेगी। इलाहाबाद हाई कोर्ट के लखनऊ पीठ ने पूर्व विधायक मुख्तार अंसारी को जेलर को गाली देने, उसकी ओर असलहा तानने और जान से मारने की धमकी देने का दोषी मानते हुए 7 साल जेल की सजा सुनाई। मुख्तार अंसारी के यूपी में गिनती कुख्यात के रूप में होती है, लेकिन उसका पारिवारिक इतिहास काफी गौरवशाली रहा है। उसके दादा मुख्तार अंसारी आज़ादी से पहले इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे। उनके नाम पर ही उसका नाम मुख्तार पड़ा। वहीं मुख्तार के चाचा हामिद अंसारी देश के उपराष्ट्रपति रहे और भाई अफजाल अंसारी मौजूदा समय में गाजीपुर से सांसद हैं। महावीर चक्र विजेता ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान अंसारी बाहुबली मुख्तार अंसारी के नाना थे, जिन्होंने 1947 की जंग में न सिर्फ भारतीय सेना की तरफ से नौशेरा की लड़ाई लड़ी, बल्कि हिंदुस्तान को जीत भी दिलाई। इस जंग में वह शहीद हो गए थे। बाद में उन्हें महावीर चक्र से सम्मानित किया गया। माफिया मुख्तार की वजह से यूपी और पंजाब की सरकार आमने सामने आ गई थी। दरअसल जब योगी सरकार ने मुख्तार अंसारी और उसके गैंग पर शिकंजा कसा तो वह पंजाब में दर्ज एक मुकदमे में वहां चला गया। रोपड़ जेल में रहने के दौरान यूपी सरकार ने कई बार मुख्तार को यूपी लाने की कोशिश की, लेकिन पंजाब सरकार किसी न किसी बहाने उसे वहीं रोकती रही। मुख्तार को लाने के लिए जब यूपी सरकार सुप्रीम कोर्ट चली गई तो वहां भी पंजाब सरकार ने उसे बचाने की कोशिश की, लेकिन पंजाब सरकार की दाल नहीं गली। आखिरकार 6 अप्रैल 2021 को यूपी सरकार उसे पंजाब की रोपड़ जेल से बांदा जेल लाने में कामयाब रही। यूपी सरकार ने 5 वर्षों के दौरान मुख्तार अंसारी और उसके गैंग से जुड़े लोगों की 527 करोड़ से ज्यादा की संपत्तियां या तो जब्त कर ली या ध्वस्त कर दी हैं। माफिया के खिलाफ देश भर में 58 मामले दर्ज हैं। इनमें से 20 कोर्ट में विचाराधीन हैं। सरकार ने गैंगस्टर एक्ट के तहत माफिया और उसके करीबियों की करीब 247 करोड़ की प्रॉपर्टी जब्त की है। उसके अवैध कब्जे से करीब 281 करोड़ की संपत्तियां या तो मुक्त कराई गई हैं या ध्वस्त कर दी गई हैं। इसके अलावा उसके गैंग के ठेका, टेंडर और अवैध व्यवसाय बंद कराकर करीब 212 करोड़ की चोट पहुंचाई गई है।